सो हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी के सभी। मुझे उम्मीद है कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे और आपका स्वागत है अपने Edutainment चैनल ECOTJA पर। तो दोस्तों आज पिछले की तरह फिर से हम एक बहुत ही प्यारी सी poem लेकर आ गए हैं जिसका नाम है aunt Jennifer's tiger, aunt Jennifer's के टाइगर। तो दोस्तों सॉरी फॉर that कि यहाँ पर आपको जो है एक ब्राइटनेस दिखाई दे रही होगी, उसके लिए मैं क्षमा चाहता हूँ, लेकिन हाँ इसे बहुत जल्दी हटाने की कोशिश करेंगे, लेकिन कोई बात नहीं, मैं इसे एक्सप्लेन कर दूंगा है ना वीडियो में। तो दोस्तों हम जो है अब फिर से हम वापस आ जाते हैं अपनी पोएट्री के ऊपर जिसका नाम है aunt Jennifer's tiger. ये जो poem है ये हमारे एड्राइनी रिच, इसके पोएट का नाम है एड्राइनी रिच, जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि जब भी आप क्वेश्चंस लिखते हो उसमें पोएट का नाम मेंशन करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है, ठीक है ना। तो इस नाम को याद करने ना, जो रिच नेम से जो साइंटिस्ट थे, सॉरी पोएट थे, वो कौन किसके थे? aunt Jennifer's tiger के पोएट थे। किसके थे? aunt Jennifer's tiger के पोएट थे। कौन से थे? रिच नाम के जो पोएट थे। तो दोस्तों आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं aunt Jennifer's tiger. इस poem का जो नाम है इसी नाम से आपको पता लग जाएगा कि ये नाम क्यों रखा गया है। पहले poem पढ़ते हैं, then उसके बाद देखते हैं। और हाँ दोस्तों, एक बड़े मजे की बात कि इसके बाद जस्ट मैं आपको जो है दो क्वेश्चन दूंगा करने के लिए। वो क्वेश्चन इतने ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट। अगर आपने उन क्वेश्चन को लगा लिया तो लाइफ झिंगालाला। सच में आपकी क्वेश्चन इस पूरी poem को बहुत अच्छे से आपको समझ में आ जाएगा और आपने इसके एंड में वो क्वेश्चंस लगा लिए तो दोस्तों बिना किसी बात के हम स्टार्ट करते हैं aunt Jennifer's tiger का एक्सप्लेनेशन, ठीक है। तो देखिए, Aunt Jennifer's tiger prance across a screen bright topaz denizens of a world of green. यहाँ पर ये जो वर्ल्ड ऑफ ग्रीन है ये मेनली फॉरेस्ट को बोला गया है क्योंकि ग्रीन क्या होता है? फॉरेस्ट होते हैं, इसीलिए यहाँ पर वर्ल्ड ऑफ ग्रीन फॉरेस्ट के लिए यूज किया गया है, ठीक है ना। तो यहाँ पर जो aunt जेनिफर्स के टाइगर हैं वो बहुत ही ब्रेव हैं। कैसे? बहुत ही ब्रेव हैं, बहुत ही कॉन्फिडेंट हैं और फुल ऑफ फ्रीडम है, यानी कि फ्रीडम से भरे हुए हैं। aunt जेनिफर्स जिन टाइगर को बना रही हैं वो बहुत ही बहादुर हैं, बहुत ही कॉन्फिडेंट हैं और फ्रीडम से भरे हुए हैं। Then उसके बाद देखते हैं bright topaz denizens of a world of green. तो आपको एक साइड में पिक्चर दिखाई दे रही होगी, ये पिक्चर जो है ये टोपाज की पिक्चर है। टोपाज एक तरह का पत्थर होता है जिसे हम रिंग में पहनते हैं। तो ये पत्थर से हमें क्या लेना देना, हम पत्थर को क्यों पढ़े, है ना। तो ये पत्थर है, ये aunt जो है हमारी aunt जेनिफर जो है ये बताती है कि इस पत्थर का जो कलर है वो हमारे टाइगर्स के कलर्स जैसा है, इसके जो कलर है वो हमारे टाइगर्स के कलर जैसा है, ठीक है ना। Then उसके बाद है they do not fear the man beneath the tree, they pace in sleek chivalric certainty. यहाँ पर जो मैन वर्ड है, यहाँ पर जो ये मैन वर्ड है, शायद आपको दिखाई दे रहा हो, यहाँ पर जो मैन वर्ड है वो मोस्टली हंटर्स के लिए यूज किया गया है। किसके लिए यूज किया गया है? ये मोस्टली हंटर्स के लिए यूज किया गया है, क्योंकि जो हमारे फॉरेस्ट हैं उनमें शिकारी ही शिकार करने के जाते हैं, इसलिए ये जो है मैन जो है हंटर्स के लिए यूज किया गया है, ठीक है ना। लेकिन यहाँ पर इस हंटर्स का क्या यूज है, तो यहाँ पर ये बता रही हैं कि हमारे जो aunt जेनिफर्स के टाइगर हैं वो इतने ज़्यादा बहादुर हैं कि ये भी हंटर्स से भी नहीं डरते हैं, यानी शिकारियों से भी नहीं डरते हैं। They pace in sleek civility certainty, और ये बहुत ज़्यादा बहादुर हैं। Aunt Jennifer's finger fluttering through her wool find even the ivory needle hard to pull. इन दो लाइंस का मतलब मैं इन दो लाइंस को समझाने के बाद एक्सप्लेन करता हूँ, तब और ज़्यादा समझ में आएगा। तो देखिए, The massive weight of uncle's wedding band sit heavily upon Aunt Jennifer's hand. यहाँ पर जो uncle's wedding band है वो मेनली रिंग को बोला गया है, जो एंगेजमेंट रिंग होती है। उनकी जो शादी का बोझ है वो उन पर इतना ज़्यादा प्रेशर आ गया है कि वो अपने प्रेशर से बहुत ज़्यादा दब चुकी हैं, अपनी शादी से बहुत ज़्यादा प्रेशर में आ चुकी हैं। इसी प्रेशर की वजह से उनकी जो फिंगर है, अब इन दो लाइंस का मतलब समझिए, उसी प्रेशर की वजह से अब ये जो फिंगर है उनकी वो बहुत ज़्यादा कांप रही है, यानी कि उनकी जो फिंगर है वो फ्लर्ट कर रही है, फ्लटरिंग कर रही है, ठीक है ना। और वो इतनी ज़्यादा फ्लटरिंग कर रही हैं कि वो एक नीडल को भी एक कपड़े में से पार नहीं निकाल सकती। उनका जो शादी का प्रेशर है वो इतना ज़्यादा काफ़ी है, यानी उन पर बर्डन बहुत ज़्यादा आ गया है। इसीलिए ऐसा नहीं है कि उन पर बर्डन रियलिटी में ज़्यादा है, ये सिर्फ आपको समझाने के लिए है कि उनका जो बर्डन है वो काफ़ी ज़्यादा है, ताकि वो अपने धागे को, सुई को अपने कपड़े में से नहीं निकाल पा रही हैं। एकदम समझ में आ रहा है? समझ में आ रहा है या नहीं? अगर समझ में आ रहा हो तो कमेंट करके जरूर बताइए। Then उसके बाद जो है स्टेंजा पर तब भी चलते हैं, ठीक है ना। तो देखिए नेक्स्ट स्टेंजा जो है वो कहता है when aunt is dead, जब हमारी aunt मर भी जाएंगी, her terrified hands will lie still ringed with ordeals she was mastered by. जब हमारी aunt मरने तक, aunt जेनिफर जो है वो मरने तक इस बोझ को नहीं हटा सकती, यानी कि aunt जेनिफर्स अपने ऐसे जीवन में जी रही हैं जहां पर वो अपनी ऐसी पिक्चर बनानी है टाइगर्स की जो उनसे जस्ट अपोजिट है, यानी कि टाइगर जो है वो बहुत ही बहादुर होते हैं, कॉन्फिडेंट होते हैं और अपनी लाइफ को फुल ऑफ फ्रीडम के साथ जीते हैं। लेकिन aunt जेनिफर्स के साथ ऐसा बिल्कुल नहीं हो रहा, ठीक है ना। उनके पास बहुत ही बर्डन है और बहुत ही बर्डन है, बहुत ही लोड है, प्रेशर है शादी का, इसलिए वो अपनी लाइफ फ्रीडम से नहीं जी पा रही। तो यहाँ पर यही बताया गया है कि aunt जेनिफर्स मरने तक अपनी इस लाइफ से फ्रीडम नहीं पा सकती हैं, मरने तक अपनी ज़िंदगी को आराम से और बहादुरी के साथ नहीं जी सकती हैं। Then उसके बाद जो है the tigers in the panel that she made, वो टाइगर्स जिन्हें वो बना रही हैं पैनल पर, will go on prancing proud and unfair. वो टाइगर जो उन्हें पैनल पर बना रही हैं वो टाइगर हमेशा ऐसे ही बहादुरी के साथ जीते रहेंगे, लेकिन हमारी aunt ऐसे नहीं जी पाएंगे और एक दिन ऐसा भी होगा कि वो टाइगर्स चलेंगे भी और प्राउड है और अनफ्रेड है, यानी कि वो उन्हें डर भी नहीं लगता, कि ना टाइगर्स को बिल्कुल डर भी नहीं लगता, बहुत ही बहादुर है, जैसा कि मैंने आपको ये तीनों वर्ड्स पहले ही एक्सप्लेन कर चुका हूं। तो दोस्तों अब आते हैं हम अपने दो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस पर जो कि आपको अब दिखेंगे। तो दोस्तों चलिए हम अब इन क्वेश्चंस को लगाते हैं, then उसके बाद इनके आंसर्स आप मुझे खुद कमेंट करके बताएंगे।
हाँ तो दोस्तों ये रहे आपके वो दोनों question. Describe the tigers created by Aunt Jennifer's. ये रहा क्वेश्चन नंबर फर्स्ट और सेकंड है why did Aunt Jennifer's choose to embroider tiger on the panel. इन दोनों क्वेश्चंस को लगाइए और कमेंट करके बताइए अपना answers. Thank you, bye bye.